आप जब भी अपनी लॉन्ग पोजीशन ओपन कर लेते हैं और शॉर्ट पोजीशन ओपन कर लेते हैं और जैसे ही आप पोजीशन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको काफी सारे जो ऑप्शंस है वो दिखाई देते हैं, जैसे कि पोजीशन साइज, कॉन्ट्रैक्ट्स, आरओआई, आपका lock margin, average price, hard liquidation. नीचे आपको ऑप्शन मिलता है पेंडिंग ऑर्डर्स, लेवरेज एडजस्ट का मिलता है, Sell Add मिलता है, Buy Reduce मिलता है, एग्जिट मिलता है। ये ऑप्शन क्या है, कैसे काम करते हैं, इसके अलावा अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हैं future trading के बारे में तो आपको वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले कुछ बेसिक हाईलाइट है उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले लिखा हुआ है डॉज यूएसडीटी। सिंपल सा है, मैंने डॉज कॉइन में यहाँ पे जो पोजीशन है वो ओपन की है। यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्ट, यानी कि मुझे लग रहा है कि मार्केट नीचे जाने वाला है। जिस भी कॉइन में मैंने अपनी पोजीशन ओपन की है मुझे लग रहा है कि ये कॉइन अब गिरने वाला है, तो मैंने यहाँ पे डॉज कॉइन को शॉर्ट किया है। लेवरेज मेरी पंद्रह एक्स की यहाँ पे है। उसके बाद में यहाँ पे पीएनएल दिखा रहा है ऑलमोस्ट साढ़े उन्नीस रुपए। अब आप सोचेंगे मैंने तो यूएसडीटी में जो अपनी पोजीशन है वो ओपन की थी, मुझे यूएसडीटी में अपना बेनिफिट क्यों नहीं दिखा रहा है। तो मुझे तो यही लगता है कि हम जल्दी रिलेट कर पाए कि हमें कितना फायदा हो रहा है और कितना नुकसान हो रहा है, ताकि हम रिएक्ट कर पाए उस पोजीशन पे बिना कोई कैलकुलेशन किए। तो इसलिए मेरे हिसाब से यहाँ पे जो आईएनआर है उसमें शो होता है आपका पीएनएल, लेकिन आपको मिलने वाला जो बेनिफिट है वो डॉलर के फॉर्म में ही है, तो आप उसमें कंफ्यूज मत होना। उसके बाद में पोजीशन साइज, यानी कि मेरी जो टोटल यहाँ पे पोजीशन ओपन है, यानी कि आप ये बोल सकते हैं कि जितना मैंने यहाँ पे डॉज कॉइन के कॉन्ट्रैक्ट्स बाय किए हैं उसका जो टोटल वर्थ बनता है वो इकहत्तर डॉलर के समथिंग है। और इकहत्तर डॉलर के जो कॉन्ट्रैक्ट्स बनते हैं वो लगभग एक लाख नौ हजार के समथिंग बनते हैं। आरओआई है परसेंटेज में कि मैंने कितना परसेंट यहाँ पे जो पैसा है वो कमाया है, सिंपल सा है। उसके बाद में लॉक मार्जिन, यानी कि मेरे वॉलेट में जितने भी यूएसडीटी पड़े होंगे ना उसमें से इतना जो पैसा है वो लॉक भी है और मैंने खुद जो मार्जिन लिया है वो इतना मेरा मार्जिन है जो कि फोर पॉइंट सेवन डॉलर के समथिंग है। उसके बाद में है एवरेज प्राइस। एवरेज प्राइस का मतलब होता है कि मैंने जो डॉज कॉइन में अपनी शॉर्ट पोजीशन ओपन की है वो हर एक कॉन्ट्रैक्ट्स जो मैंने बाई किए हैं उसका एवरेज प्राइस zero point zero six five two one के समथिंग है। उसके बाद में हार्ड लिक्विडेशन, जहां पे तो मेरा पैसे की बल्ले बल्ले हो जानी है, यानी कि जीरो हो जाएगा जो भी मैंने मार्जिन लिया है वो। हार्ड लिक्विडेशन से हमेशा आपको बचना है, इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा आप इससे कैसे बच सकते हैं। उसके बाद में नीचे आपको ऑप्शन मिलता है एडजस्ट लेवरेज। ये क्या है, कैसे काम करते हैं समझिए। आपको एडजस्ट लेवरेज भी क्लिक करना है। एडजस्ट लेवरेज में भी आपको काफी ऑप्शन मिलते हैं, काफी पॉइंट हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले आपके जो वॉलेट है उसमें जितना भी बैलेंस पड़ा होगा वो दिखाई देगा। मार्जिन 4.6 जो मैं ऑलरेडी ले चुका हूं इस पोजीशन में। हार्ड लिक्विडेशन जहां पे मेरी जो पोजीशन है वो ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ हो जाएगी या बोल सकते हैं कि क्लोज हो जाएगी और जितना भी मेरा मार्जिन होगा वो सिंपली जीरो हो जाएगा और उतने पैसे का मुझे लॉस हो जाएगा। लेवरेज मेरा पंद्रह एक्स का है। अब जितना भी आपके पास डॉलर पड़ा हुआ है और आप जितना भी एड मार्जिन करना चाहते हैं वो डॉलर के फॉर्म में डालेंगे। जैसे मैं एक डाल देता हूँ, ठीक है, तो मेरा हार्ड लिक्विडेशन कितना हो गया, यहाँ पे आप देखेंगे कितना था पहले zero point six seven double eight के समथिंग, लेवरेज था पंद्रह। अगर मैं एक डॉलर भी ऐड कर देता हूँ ना तो मेरा हार्ड लिक्विडेशन ना बढ़ जाता है, जैसे मान लीजिए मैं दो डॉलर ऐड करना चाहता हूँ तो मेरी लिक्विडेशन ऑलमोस्ट यहाँ पे हो जाएगी zero point zero six nine के समथिंग और लेवरेज हो जाएगी ऑलमोस्ट साढ़े दस के समथिंग। सो आप इसका उपयोग तब करें जब आपको लग रहा है कि नहीं अब तो मेरा लिक्विडेशन होने ही वाला और आपको लग रहा है कि नहीं मैं इस पोजीशन को बचा सकता हूँ, तो आप मार्जिन ऐड करके बचा सकते हैं। उससे जो आपका लेवरेज है वो कम हो जाएगा एंड आपकी जो मार्जिन साइज है ना वो ज्यादा हो जाएगी। आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। सिंपल सा है, अगर आप ऐड मार्जिन करना चाहते हैं, जैसे मैं दो डॉलर ऐड करना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल, ऐड मार्जिन पे मैं क्लिक करूंगा। ऐड मार्जिन पे मैंने जैसे ही क्लिक किया सो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरा जो लिक्विडेशन है वो चेंज हो चुका है एंड यहाँ पे आप लॉक मार्जिन देखेंगे मेरा तो यहाँ पे ज्यादा हो चुका है, पहले कम था। वापस से मैं Adjust Leverage पे क्लिक करूंगा, सेम यहाँ पे रिमूव पे है, वही सेम यहाँ पे दिखने वाला है अवेलेबल बैलेंस मार्जिन जो फिलहाल मैंने ले रखा है, हार्ड लिक्विडेशन जहाँ पे मेरा पैसा मार्जिन का जीरो हो जाएगा, लेवरेज मेरा साढ़े दस के समथिंग है। अब जैसे मान लीजिए कि मैं एक डॉलर मार्जिन के फॉर्म में रिमूव करना चाहता हूँ एंड यहाँ पे हार्ड लिक्विडेशन है वो मेरा नीचे आ गया। ऑफकोर्स सी बात है मैं मार्जिन यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ, लेवरेज भी यहाँ पे मेरा इंपैक्ट होगा, बढ़ जाएगा। सो आप रिमूव मार्जिन तभी करें जब आपको लग रहा है कि हाँ मुझे कुछ कर लेना चाहिए, ज्यादा इंपैक्ट नहीं हो रहा, वहां तक लिक्विडेट नहीं होगा। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। आपको सिंपली अगर कुछ भी करना है सो सिंपल सा है, रिमूव मार्जिन पे क्लिक करना, बट ऐसा फिलहाल मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ। सो मैं यहाँ पे क्रॉस के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपको ऑप्शन मिलता है सेल और ऐड का। अब ये क्या और कैसे काम करता है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरी जो पोजीशन है वो यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन ओपन है। हमेशा जो शॉर्ट की पोजीशन ओपन रहती है ना उसमें हमें जो कॉन्ट्रैक्ट है वो बाई करने होते हैं अगर हमें रिड्यूस करनी है तो अपनी जो पोजीशन साइज है वो, लेकिन जो लॉन्ग पोजीशन है उसमें हमें सेल करने होते हैं कॉन्ट्रैक्ट अगर हमारी पोजीशन हमें रिड्यूस करनी है तो। ये थोड़ा सा खासकर आपको ध्यान रखना है, उल्टा पुल्टा सिस्टम जरूर है, अगर आपने थोड़ा भी इधर उधर कर दिया तो आपकी जो पोजीशन है उसमें गड़बड़ हो सकती है। थोड़ा सा अभी आपको जो कंफ्यूजन है ये क्लियर हो जाएगा, मैं अभी लाइव एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। सो सबसे पहले आप मेरे कॉन्ट्रैक्ट देख लीजिए, यहाँ पे एक लाख नौ हजार के समथिंग जो मेरे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो हैं, आपने यहाँ पे देख ही लिए हैं। सो यहाँ पे मैं सेल एंड एड पे अब क्लिक कर देता हूँ। मैंने कुछ समय पहले ही बताया था कि अगर आपकी शॉर्ट की पोजीशन ओपन है तो आपको कॉन्ट्रैक्ट्स बाय करने पड़ेंगे आपकी पोजीशन से प्रॉफिट बुक करने के लिए या फिर स्क्वायर ऑफ करने के लिए, कुछ कुछ क्वांटिटी आपको अगर एग्जिट करना है तो। लेकिन अगर आपकी लॉन्ग की पोजीशन ओपन है सो आपको सेल करने होंगे कॉन्ट्रैक्ट्स। अब इसको थोड़ा लाइव समझ लेते हैं। देखिए मेरा सेल की तरफ झुका हुआ है, ठीक है। अब मेरे पास कितने थे कॉन्ट्रैक्ट, एक लाख नौ हजार। तो मान लीजिए मैं एक हजार यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट खरीद लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा सेल पे है, मेरा कहने का मतलब है कि मैं बाय कर रहा हूँ लेकिन ऑप्शन मेरा सेल सेलेक्ट है। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको स्क्रॉल किया। मैं ऐसे करता हूँ, एक बार मार्केट पे क्लिक कर लेता हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, टाइम वेस्टेज नहीं होना चाहिए। ओके, यहाँ पे मैं क्लोज पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आप यहाँ देखेंगे पहले कितना था एक लाख नौ हजार, लेकिन अब कितना हो गया एक लाख दस हजार। यानी कि सेल करने के बाद तो मेरा रिड्यूस होना चाहिए ना, लेकिन यहाँ तो उल्टा हो गया, क्योंकि मैंने कुछ समय पहले ही कहा था कि अगर आपने शॉर्ट पोजीशन ओपन की है तो जितनी भी क्वांटिटी आप सेल आउट करना चाहते हैं, पोजीशन रिड्यूस करना चाहते हैं, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट बाय करने पड़ेंगे अगर शॉर्ट पोजीशन ओपन है तो, और लॉन्ग पोजीशन अगर आपकी ओपन है तो आपको सेल करने पड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो सेल एंड एड ऑप्शन है इसको आपको ध्यान से यूज करना है। अगर आपकी शॉर्ट की पोजीशन ओपन है, ठीक है, और आप कुछ क्वांटिटी और ऐड करना चाहते हैं आपकी करंट पोजीशन में, तो आपको इस ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, अदरवाइज आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं करना है। इस बात का खासकर आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में यहाँ पे Buy Reduce, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। Buy Reduce पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे बाई की तरफ हमारा जो चिन्ह है वो झुका हुआ है। और मैंने कुछ समय पहले ही बोला था कि अगर आपकी शॉर्ट की पोजीशन आपने ले रखी है तो आप अगर कुछ जो कॉन्ट्रैक्ट है आपके वो रिड्यूस करना चाहते हैं, प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं, या जितने कॉन्ट्रैक्ट है वो आप कम करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल कुछ भी बोल लीजिए, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट बाय करने पड़ेंगे। तो जैसे मेरे एक लाख दस हजार थे, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए मैं पचास हजार यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मेरे एग्जिट करना चाहता हूँ, तो मैंने क्वांटिटी यहाँ पे डाल दी, मार्केट प्राइस पे कर लेता हूँ, कुछ भी नहीं छेड़ेंगे, यहाँ पे स्वैप टू सेल कर दूंगा। तो पचास हजार मेरे यहाँ पे जो क्वांटिटी है वो सक्सेसफुली मैंने बाय कर ली है, ठीक है। क्लोज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे सिर्फ साठ हजार ही मेरे कॉन्ट्रैक्ट वो रह गए, यानी कि बाकी के जो मेरे कॉन्ट्रैक्ट थे वो मैंने एक तरीके से एग्जिट कर दिए हैं। सो आप जब भी इन ऑप्शन को यूज करते हैं ना, थोड़ा सा आप समझिएगा कि कौन सा ऑप्शन कैसे काम करता है। उसके बाद में फुली एग्जिट, सो एग्जिट पे मैं क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं यस करूंगा, तो यहाँ से मेरी जो कंप्लीटली पोजीशन है वो यहाँ से एग्जिट हो जाएगी। उसके बाद में जो हिस्ट्री है आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी पीएनएल है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि आपने जो करंट पैसा है वो कितना कितना कमाया है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से काफी ज्यादा मोटिवेशन मुझे मिलता है। एंड ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड घंटी पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको सारे ही नोटिफिकेशन मेरे वीडियो के मिलते रहे। मैं मिलता हूं आप सभी को एक और नए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में।